CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 science का चैप्टर 10, जिसका नाम है fun with magnets, वो डिस्कस करेंगे। पुरानी वाली NCERT बुक में ये आपका चैप्टर नंबर 13 है। पिछले चैप्टर्स की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको class 6 science की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो। पहेली और बूझो एक जगह पर गए जहाँ पर बहुत ज़्यादा वेस्ट मटेरियल था, कूड़ा कबाड़ वगैरह था, was piled into huge heaps. Piled का मतलब एक के ऊपर एक चीज़ों का रखना, हीप्स मतलब ढेर। तो वेस्ट मटेरियल एक के ऊपर एक रखे थे, यानी कूड़ा कबाड़ एक के ऊपर एक रख के पूरा उसका ढेर बना हुआ था। तो ऐसी जगह पर वो गए तो कुछ एक्साइटिंग हुआ वहाँ पर। क्या एक्साइटिंग हुआ? एक क्रेन जो है वो मूव कर रही थी towards the heap of junk. Junk मतलब कबाड़। तो कबाड़ का जो ढेर लगा था उस तरफ एक क्रेन मूव कर रही थी। नीचे आप इमेज में देख सकते हो इस तरह से क्रेन है। The long hand of crane lowered a block over a heap. तो एक क्रेन का लंबा सा हाथ टाइप का है, ये आप देख सकते हो। यहाँ से ऐसे स्ट्रिंग टाइप की डोरी टाइप की लटक रही है और इससे अटैच है एक ब्लॉक। तो इस ब्लॉक को ऐसे नीचे किया जा रहा है ढेर की तरफ। It then began to move, और उसके बाद फिर उसको मूव कराया जा रहा है, यानी इधर से उधर जो ढेर लगा हुआ है इसके ऊपर ऊपर मूव कराया जा रहा है। अब गेस करो क्या हुआ। Many pieces of iron junk were sticking to the block. तो वो लोहे जो कबाड़ बन गए थे उनके जो टुकड़े थे वो इस ब्लॉक पे चिपक रहे थे। जैसे जैसे ये ब्लॉक मूव कर रहा था, यानी कूड़े के ढेर के ऊपर से जैसे जैसे मूव कर रहा था, तो उस कूड़े के अंदर जो लोहे के टुकड़े थे जो कि कबाड़ बन चुके थे, भाई कबाड़ है तभी तो उसको फेंका गया था वहाँ, तो वो उस ब्लॉक पे चिपकने लगे। पहेली और बूझो ने बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक पढ़ी थी मैग्नेट्स के बारे में, तो वो तुरंत समझ गए कि यहाँ पर ना एक मैग्नेट होगा जो कि अटैच होगा क्रेन के एंड से। वही जो ऊपर ब्लॉक दिख रहा है ना हमको, ये मैग्नेट होगा, ये जो इस पर यहाँ पर लगा हुआ है। तो वो समझ गए तुरंत कि ये एक मैग्नेट होगा और यही जो मैग्नेट है वो पिक कर रहा है जो आयरन है जंक यार्ड में उनको। भाई ढेर के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, लकड़ी है, प्लास्टिक है, पेपर है, कपड़े हैं, सारी चीज़ें मिक्स रहती हैं, उसी में आयरन भी है। तो इस क्रेन से मैग्नेट को लटका देते हैं, फिर इसके ऊपर ऊपर मूव कराते हैं, तो जो लोहा होगा उसका बाड़ के अंदर छुपा हुआ वो आके ऊपर चिपक जाएगा। आपने मैग्नेट्स को देखा होगा और उनके साथ खेल के आपने एंजॉय भी किया होगा। क्या कभी आपने स्टिकर्स देखे जो कि चिपके रहते हैं आयरन सरफेसेस से? जैसे आपकी अलमीरा हो गई ना, लोहे की अलमारी है, तो वो स्टिकर उस पर लगाओ तो वो चिपक जाएंगे। तो वो क्यों चिपक जाते हैं? उन स्टिकर्स में पीछे मैग्नेट लगे होते हैं। इसी तरह से रेफ्रिजरेटर का जो डोर होता है वो ऐसे जाकर करीब जाता है तो वो बंद हो जाता है, क्योंकि अंदर उसके मैग्नेट लगा होता है। इन सम पिन होल्डर्स, तो कुछ जो आपके पिन होल्डर्स होते हैं, ये आप यहाँ इमेज में देख सकते हो, ये पिन होल्डर होता है, इसके अंदर पिन होती है, बीच में आप जो इस तरह से देख रहे हो ना, यहाँ पर ये मैग्नेट होता है, इसी से पिन चिपकी रहती है। The pin seems to be sticking to the holder, तो आपको ऐसे लगेगा कि वो होल्डर से चिपकी हुई है। तो वो क्यों चिपकी होती है? मैग्नेट की वजह से। कुछ आपके पेंसिल बॉक्सेस होते हैं, उनकी जो लिड होती है, उनका जो ढक्कन होता है, वो टाइटली फिट हो जाता है जब उस बॉक्स को हम बंद करते हैं। Even without a locking system, यानी उस बॉक्स के अंदर लॉकिंग सिस्टम नहीं होता, लेकिन उसके बाद भी बंद हो जाते हैं। भाई बॉक्स अलग अलग तरीके के होते हैं, कुछ होते हैं उसमें लॉक करने वाला सिस्टम होता है, लेकिन कुछ ऐसे बॉक्स भी होते हैं जिनके अंदर लॉक वाला सिस्टम नहीं होता, लेकिन फिर भी आप उनको बंद करने की कोशिश करोगे तो वो खट से चिपक के बंद हो जाएंगे।
तो वो क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पर मैग्नेट लगा होता है। जैसे यहाँ पर बॉक्स जो बना है आप देख सकते हो, यहाँ पर ऐसे मैग्नेट लगा है, यहाँ पर लगा है। तो जब इसको ऐसे बंद किया जाता है तो जैसे ही ये मैग्नेट करीब आते हैं तुरंत चिपक जाते हैं और बॉक्स बंद हो जाता है। तो ये जो आपके स्टिकर्स हो गए, पिन होल्डर हो गए, पेंसिल बॉक्सेस हो गए, इनके अंदर मैग्नेट फिट होता है। अगर आपके पास इनमें से कोई आइटम है तो ज़रा पता करना कि मैग्नेट कहाँ पर छुपा हुआ है। कभी-कभी ऐसे बाहर खुले में नहीं दिख रहा होता, मैग्नेट अंदर होता है, तो वो आपको थोड़ा सा ढूंढना है कि कहाँ पर है magnet. How magnets were discovered. अब मैग्नेट कैसे खोजा गया था, पहली बार कैसे पता चला कि हाँ ये मैग्नेट है, इसका ये काम है। तो देखो सही कहानी किसी को नहीं पता। ऐसा कहा जाता है कि एक शेफर्ड था, चरवाहा था, उसका नाम मैग्नीज था, जो कि बहुत पहले ग्रीस के अंदर रहता था। वो अपनी भेड़ बकरी को चराता था, पास में माउंटेन थी तो वहाँ उनको चराने के लिए ले जाता था। उसके पास एक स्टिक थी, छड़ी थी, जिससे उनको जो है वो कंट्रोल करता था। उसकी स्टिक में एक छोटा सा लोहे का टुकड़ा लगा था एक किनारे पर। एक दिन क्या हुआ, वो सरप्राइज हो गया। कैसे सरप्राइज हो गया? To find that he had to pull hard to free the his stick from rock. एक चट्टान पे उसकी जो छड़ी है वो जब टच करी तो उसको खींचने में थोड़ी ताकत लगी। ऑन द माउंटेन साइड, यानी पहाड़ी वाले इलाके में एक चट्टान पे उसकी छड़ी छू गई, तो जब उसको खींच रहा था तो ऐसा लग रहा था कि थोड़ी ताकत लगानी पड़ रही है। It seems as if the stick was being attracted by the rock. तो ऐसा लगा जैसे वो जो स्टिक है उस पत्थर से अट्रैक्टेड हो गई, अपनी तरफ खींच रही है। तो वैसे अगर हम छड़ी से किसी पत्थर को टच कराएं तो चिपकेगी नहीं, तो नॉर्मली तो ऐसे ही होता है। लेकिन उसकी जो छड़ी थी वो उस रॉक पे चिपक गई, थोड़ी ताकत लगानी पड़ी उसको अलग करने के लिए। तो ये पहली बार उसने देखा था कि यार ऐसा कैसे हो गया, ये कैसे चिपक गई। तो ये देख के वो सरप्राइज हो गया। तो वो जो रॉक थी वो कोई मामूली रॉक नहीं थी, बल्कि क्या थी, वो एक नेचुरल मैग्नेट था। और उसने किसको अट्रैक्ट किया, वो जो आयरन टिप थी, भाई पूरी छड़ी उसकी लकड़ी की रही होगी, वो लोहे का जो टुकड़ा लगा था, अगर पूरी लकड़ी की होती तो बिल्कुल अट्रैक्ट नहीं करती, लेकिन उस लोहे के टुकड़े की वजह से उसकी जो स्टिक थी वो रॉक से चिपक गई। तो ऐसा कहा जाता है कि इस तरह से जो नेचुरल मैग्नेट है उसको डिस्कवर किया गया था। अब नेचुरल मैग्नेट उसे क्यों कह रहे हैं, क्योंकि उसको किसी इंसान ने नहीं बनाया था, भाई माउंटेन में पहले से ही पड़ा था, वो चट्टाने हैं, तो वो पहले से ही नेचर में प्रेजेंट थी। तो इस तरीके की रॉक को नाम दिया गया magnetite, यानी ऐसी रॉक जो लोहे को अपनी तरफ खींचती हैं, उनका नाम क्या दिया, magnetite. ये नाम याद रखना। शायद जो शेफर्ड का नाम था उसी पे उसका मैग्नीज नाम था ना, तो मैग्नीज से magnetite मिलता जुलता है, तो एक कहानी ये कही जाती है। अभी जो magnetite होता है इसके अंदर आयरन होता है, लोहा होता है। अच्छा, कुछ लोग दूसरी कहानी को बिलीव करते हैं, वो क्या मानते हैं, the magnetite was first discovered at the place called Magnesia. तो कहा एक जगह थी ना, उसका नाम है मैग्नीसिया, तो वहां पर यह सबसे पहले डिस्कवर किया गया था, तो उसी से इसका नाम पड़ गया magnetite. तो अलग-अलग कहानी है, किसी को क्लियर नहीं पता कि हाँ कब ये खोजा गया था, किसने खोजा था, कहाँ मिला था। The substance having the property of attracting iron are known as magnets. तो मैग्नेट इसको कहते हैं वो सब्सटेंस जिनके अंदर ये प्रॉपर्टी होती है, ये काबिलियत होती है कि वो लोहे को अट्रैक्ट करें, अपनी तरफ खींच सकें, उन्हें हम क्या कहते हैं, मैग्नेट्स कहते हैं।
This is how the story goes. तो इस तरह से ये कहानी चलती जाती है। इन एनी केस, तो कोई भी बात रही हो भाई, कहानी से हमको क्या लेना देना, किसने खोजा, कब खोजा। मेन चीज़ ये है कि लोगों ने डिस्कवर कर लिया एक खास तरीके की रॉक जिसके अंदर प्रॉपर्टी थी। क्या प्रॉपर्टी थी, क्या खासियत थी कि वो लोहे के टुकड़े को अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, खींचे। उन्हें ये भी पता चला ये जो छोटे से टुकड़े हैं रॉक्स के, चट्टान के, इनके अंदर कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके अंदर कुछ खासियत है। एक चीज़ तो हमने देख ली कि वो लोहे को अपनी तरफ खींचते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप आगे पढ़ोगे। तो जिन लोगों ने भी इसको खोजा उन्होंने इसका नाम रख दिया। किनका नाम रख दिया? ये जो नेचुरली अकरिंग मटेरियल्स हैं, यानी वो चट्टानें जो आयरन को अपनी तरफ खींचती हैं, क्या नाम रखा? उनका नाम मैग्नेट्स रख दिया। Later on the process of making magnet from piece of iron was discovered. फिर उसके बाद लोगों ने ये सीखा कि कैसे लोहे के टुकड़े से हम मैग्नेट बना सकते हैं, और इनको क्या कहा गया? Artificial magnets. एक तो आपके नेचुरली मिलते हैं, उसको कोई बनाता नहीं है, ऐसे मैग्नेट को हम नेचुरल मैग्नेट कहते हैं। और वो मैग्नेट जो बनाए जाते हैं, जो इसको इंसान बनाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? Artificial magnets. आजकल ये जो आर्टिफिशियल मैग्नेट्स हैं वो अलग-अलग शेप में प्रिपेयर किए जाते हैं। जैसे आपका बार मैग्नेट हो गया, ये वाली जो आपकी इमेज है ना, चपटा सा, इसको हम बार मैग्नेट कहते हैं। एक आपका हॉर्स शू मैग्नेट होता है, इस तरह से ये जो यू शेप का है, सिलेंडर वाला है ये वाला, और अब बॉल एंडेड मैग्नेट, और ये इस तरह से जिसके दोनों किनारे पे बॉल जैसा बना होता है, तो ये भी एक तरह का मैग्नेट है। तो ये आपको कुछ एग्जाम्पल दिए हैं कि इस इस तरह के शेप होते हैं मैग्नेट के।
कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे। In my opinion Oswaal books are best. मैंने इसको देखा है और इसके अंदर वो सारी चीजें हैं जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी मैक्सिमम स्कोर करने के लिए। जैसे मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, एक तो इसके अंदर चैप्टर की आपको समरी मिल जाएगी जो कि रिवीजन में आपको हेल्प करेगी। दूसरा इस तरह के आपको माइंड मैप्स मिल जाएंगे, एक्टिविटी का एक्सप्लेनेशन और उसके क्वेश्चन के आंसर आपको मिल जाएंगे, इन टेक्स्ट क्वेश्चन हो गए जैसे टेबल के सोल्यूशन, और बीच बीच में जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हो ये आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया आर फैट प्रोटीन, ये पूरा क्वेश्चन, इसके सोल्यूशन भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हो क्वेश्चन और उसके आंसर यहाँ पर दिया हुआ है। इसी के साथ साथ एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन और जो NCERT एग्जाम्पलर है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे विद एक्सप्लेनेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका नया सिलेबस है उसके अंदर जो कॉम्पिटेंसी या critical thinking based question add किए गए हैं, तो वो क्वेश्चन और उनके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो एक कंप्लीट चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। अगर आपको बुक परचेज करनी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने WhatsApp Channel का लिंक दिया है, उसे क्लिक करके ओपन कर लेना है। टॉप पे चैनल का नाम लिखा है उस पर क्लिक करना है, फिर रीड मोर पे क्लिक करना है। तो यहाँ देखो class 6 बुक्स का लिंक आपको मिल जाएगा, यहाँ से क्लिक करोगे तो वहां से परचेज कर सकते हो।
अब चलिए एक एक्टिविटी करते हैं। activity 1, आपको एक प्लास्टिक या पेपर कप ले लेना है, उसको फिक्स कर लेना है स्टैंड में with the help of clamp. तो इस तरीके से प्लास्टिक या पेपर का कप ले लेना है और ये आपका स्टैंड है और ये ऐसे आपका ये आपका क्लैंप है जो पकड़ता है। तो ये जो आपका क्लैंप है ये ग्लास को होल्ड करेगा और ये यहाँ पर स्टैंड में फिक्स होगा। अब एक मैग्नेट को उस कप के अंदर रख देना है और कप को आपको पेपर से कवर कर देना है ताकि मैग्नेट दिखाई ना पड़े, यानी उस कप के अंदर छुपा रहे मैग्नेट। अब आपको एक क्लिप ले लेनी है लोहे की और उससे धागे को अटैच कर देना है। तो धागे के एक किनारे पे तो आपको क्लिप अटैच कर देना है और दूसरे किनारे को स्टैंड का जो बेस है वहाँ पर फिक्स कर देना है। अब यहाँ एक बात का ध्यान रखना, जो ट्रिक हम यहाँ पर लगा रहे हैं वो ये है कि जो थ्रेड की लंबाई है वो छोटी होनी चाहिए, यानी इतनी बड़ी ना हो कि वो कप तक पहुँच सके।
अब आपको क्या करना है, उस क्लिप को कप के बेस से करीब लाना है। आपको क्या दिखेगा, जो क्लिप है वो हवा में उड़ रही है बिना किसी सपोर्ट के, पतंग की तरह। तो ये यहाँ नीचे देख सकते हो, ये धागा है, इसको यहाँ नीचे स्टैंड का जो बेस है वहाँ फिक्स कर देना है और दूसरे किनारे पे आपने एक क्लिप लगा दी। ये धागा इतना बड़ा होना चाहिए कि अगर पूरा सीधा करें तो क्लिप इस कप को टच ना कर पाए, थोड़ा सा गैप रहे इसके बीच में। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, कप के अंदर हमने मैग्नेट रखा है, तो ये मैग्नेट क्या करेगा, क्लिप को अपनी तरफ खींचेगा, लेकिन क्लिप धागे से बंधी है और धागा नीचे बेस में फिक्स है। अगर धागे से न बंधा होता तो वो क्लिप मैग्नेट में जाके चिपक जाती, लेकिन धागे से बंधे होने की वजह से वो एक ऊंचाई तक जाने के बाद आगे नहीं बढ़ पा रही है। तो ऐसा लगेगा जैसे हवा में ये टंगी है। तो जिसको ये ना मालूम होगा कि कप के अंदर मैग्नेट है, उसको लगेगा जैसे जादू हो रहा है कि क्लिप अपने आप हवा में उड़ रही है। इसको मैं थोड़ा सा आपको करके दिखाता हूँ।
तो ये मैंने एक छोटा सा लोहे का पीस लिया है और इसको थ्रेड से बांध दिया है। एक एंड जो है वो इसमें बंधा हुआ है और दूसरा यहाँ पर इस पर मैंने फिक्स कर दिया है। मेरे पास स्टैंड वगैरह था नहीं तो उस तरह का सेटअप नहीं बनाया, लेकिन इससे भी आप समझ सकते हो। ये मेरे पास मैग्नेट है, इसकी पावर कम है, इसीलिए वो कप वगैरह रख के एक्सपेरिमेंट नहीं हो सकता, लेकिन इसमें भी आप समझ सकते हो कि क्या उसमें कराया गया है। अगर मैं इस आयरन पीस को ऐसे उठाऊं और फिर छोड़ दूं तो क्या होगा, नीचे गिर जाएगा। लेकिन अब देखना, इसके थोड़ी दूर पे हम एक मैग्नेट रखेंगे। ये देखो, इसकी थोड़ी दूरी पे हम एक मैग्नेट ले आ रहे हैं और अब मैं अगर इसे छोड़ दूं, ये देखो मैग्नेट से चिपका नहीं हुआ, थोड़ी दूरी पे है, पतंग की तरह ही हवा में उड़ रहा है, क्योंकि ये मैग्नेट से चिपकना चाह रहा है, लेकिन धागे से बंधे होने की वजह से ये ऊपर नहीं जा पा रहा है, इसीलिए हवा में ये लटका हुआ है।
तो समझ गए इस तरीके से ये काम करता है। तो एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन हो गया मैग्नेट के बारे में, और इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं।
तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ है उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 science देखनी है ना, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 science की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.